Hello dear students, a very good morning to all of you. How are you all today? Welcome to our third English class. So बेटा आज हम अपनी English Weavers की क्लास में हमारा जो लेसन है 15 उसके वर्ड मीनिंग्स और बुक वर्क्स को डिस्कस करेंगे। So lesson number 15, the humming and singing armadillo. So बेटा जैसा कि हम सभी ने इसे चैप्टर क्लास में पढ़ा था और आप सभी को ये बड़े अच्छे से समझ में आया है। सो, आज हम इसके जो वर्ड मीनिंग्स हैं उसको डिस्कस करते हैं और कुछ जो हमारा बुक वर्क है उसको हम डिस्कस करेंगे। So let's begin with the word meanings first. So word meanings में फर्स्ट है हमारा क्लम्प। क्लम्प क्या होता है? ग्रुप ऑफ ट्रीज, पेड़ों का झुरमुट। आपने देखा होगा कि कई जगह पर जो पेड़ हैं वो इकट्ठे खड़े होते हैं, बहुत सारे पेड़, तो उन्हें हम क्या कहते हैं? क्लम्प कहते हैं, ग्रुप ऑफ ट्रीज। सेकंड है ऑर्केस्ट्रा। ऑर्केस्ट्रा जो होता है ये एक कलेक्टिव नाउन है, जो क्रिकेटर्स होते हैं उनके लिए हम उसको यूज़ करते हैं। जिस प्रकार से हमने देखा है कि जैसे काउस होती हैं तो उनका हर्ड होता है, बफेलोस का हर्ड होता है। सो इसी प्रकार से जो कलेक्टिव नाउन होता है क्रिकेटर्स के लिए वो हमारा क्या कहलाता है? ऑर्केस्ट्रा। थर्ड जो हमारा वर्ड है वो है होप। होप होता है जंप, कूदना। आपने देखा होगा मेंढक जो है वो किस प्रकार से जंप करता है, सो उसे हम कहते हैं होप। फोर्थ है विजार्ड। विजार्ड होता है मैजिशियन, जादूगर, जो जादू करता हो, मैजिशियन हो, जादूगर। फिफ्थ है क्राउड्स। क्राउड क्या होता है? भीड़। So group of people. So crowds, group of people, भीड़। जहाँ पे बहुत सारे लोग आपने देखा होगा इकट्ठे हो जाते हैं तो उसे हम क्राउड कहते हैं। सिक्स्थ है मैरी ट्यून्स। मैरी ट्यून्स होते हैं मेलोडियस ट्यून्स, मधुर धुन। सो आपने देखा होगा कि जो म्यूजिशियंस होते हैं वो कितनी मधुर ट्यून बनाते हैं, तो उसे हम कहते हैं मैरी ट्यून्स। सो आगे हम बेटा अपना बुक वर्क देखते हैं। पेज नंबर 116 और 117 पे जो हमारा बुक वर्क है उसे हम आज चेक करेंगे। सो आपको इसे लर्न करना है। सो सबसे पहले है write these words and phrases in the correct column. So in words को और जो फ्रेजेस हैं इन्हें आपने करेक्ट कॉलम के अंदर लिखना है। सो यहाँ पर अगर हम देखें, यहाँ पर हमारे पास कुछ वर्ड्स दिए गए हैं जिन्हें हमें डिपेंड करता है कि हमें फ्रॉक्स के लिए हैं तो फ्रॉक्स के कॉलम में लिखेंगे, क्रिकेटर्स के लिए हैं तो क्रिकेटर्स के कॉलम में लिखेंगे। तो सबसे पहला हम देखते हैं सैंग चीयरफुल सॉन्ग्स। सो जो चीयरफुल सॉन्ग्स हैं वो कौन गा रहे थे? यस, फ्रॉक्स गा रहे थे। सो आप फ्रॉक्स के कॉलम में यहाँ पर आप लिख देंगे।
नेक्स्ट देखते हैं एन ऑर्केस्ट्रा। ऑर्केस्ट्रा हमने अभी अभी डिस्कस किया था कि जो क्रिकेटर्स होते हैं उनका उनका जो ग्रुप होता है उसे हम ऑर्केस्ट्रा कहते हैं। तो आप ऑर्केस्ट्रा यहाँ लिखेंगे। इसके बाद थर्ड देखते हैं lived in trees. So trees के अंदर कौन रहता था? यस, क्रिकेटर्स ट्रीज के अंदर रहते थे। तो आप यहाँ पर क्रिकेटर्स के नीचे यहाँ पर आप लिव्ड इन ट्रीज लिख सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं एक कॉलोनी। कॉलोनी किसकी होती है? यस, फ्रॉग्स का जो ग्रुप होता है उसे हम कॉलोनी कहते हैं। सो कॉलोनी आप यहाँ लिखेंगे फ्रॉग्स वाले कॉलम में। इसके बाद देखते हैं हम्ड मैरी ट्यून्स, जो बहुत ही जो मधुर धुनें थी उन्हें गुनगुनाते थे। तो कौन गुनगुनाता था? यस, क्रिकेटर्स गुनगुनाते थे। तो क्रिकेटर्स को कॉलम में आप लिखेंगे हम्ड मैरी ट्यून्स। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं lived in a pond. Pond के अंदर रहते थे। कौन रहता था पॉन्ड के अंदर? यस, फ्रॉग्स रहते थे। तो फ्रॉग्स के कॉलम में आप यहाँ पर लिखेंगे lived in a pond. So sang cheerful songs, frogs गाते थे तो फ्रॉग्स के कॉलम में। एंड ऑर्केस्ट्रा, क्रिकेटर्स का ऑर्केस्ट्रा होता है। लिव्ड इन ट्रीज, ट्रीज में कौन रहता था? यस, क्रिकेटर्स रहते थे। तो क्रिकेटर्स को कॉलम में हम लिखेंगे लिव्ड इन ट्रीज। इसके बाद एक कॉलोनी, कॉलोनी किसकी होती है? यस, फ्रॉग्स की। तो फ्रॉग्स के कॉलम में आप लिखेंगे एक colony. And hummed merry tunes, जो बहुत ही मधुर धुनें गुनगुनाते थे। कौन गुनगुनाता था? यस, क्रिकेटर्स। तो क्रिकेटर्स के कॉलम में आप यहाँ पर लिखेंगे। इसके बाद है लिव्ड इन ए पॉन्ड, जो पॉन्ड में रहते थे। कौन रहता था? यस, फ्रॉग्स। सो फ्रॉग्स के कॉलम में आप यहाँ पर लिखेंगे lived in a pond. So next देखते हैं बेटा, हमारे पास कुछ ऑप्शनल क्वेश्चंस हैं जिन्हें हम अब चेक करेंगे। सो फर्स्ट है द आर्मिडलो वांटेड टू, जो आर्मिडलो है वो क्या करना चाहता था? सिंग करना चाहता था, हम ए ट्यून या sing and hum a tune. So basically जो हमारा जो फर्स्ट जो हमारा इनिशियल जो हमने चैप्टर स्टार्ट किया तो उसे सबसे पहले फ्रॉक्स मिले थे, तो हमने यहाँ पर उन्हीं के हिसाब से लिखा है। सो सबसे पहले उसे फ्रॉक्स मिले थे, तो फ्रॉक्स के टाइम पे वो क्या करना चाहता था? सिंग करना चाहता था। सो सिंग हमने यहाँ पर लिखा है। सो यहाँ पर आप सिंग को मार्क करेंगे। सेकंड है the frog said that armadillos. अब जब जो फ्रो जो आर्मिडलो था वो सिंग करना चाहता था, तो जब फ्रॉक्स को ये पता चला कि उस वो भी सिंग करना चाहता तो उन्होंने क्या कहा? सो, क्या कहा? The frog said that armadillos can not sing, कि आर्मिडलोस गा नहीं सकते। सो ऑप्शन ए को आप मार्क करेंगे। इसके बाद थर्ड देखते हैं द आर्मिडलो लव्ड म्यूजिक, जो आर्मिडलो था उसे म्यूजिक बहुत ही ज़्यादा पसंद था। सो, कितना पसंद था? More than his own life, कि वो उसके लिए मरने के लिए भी तैयार था, उसे अपनी ज़िंदगी से भी ज़्यादा जो है म्यूज़िक उसे पसंद था। सो, अपनी ज़िंदगी से भी ज़्यादा म्यूज़िक को प्यार करता था।
फोर देखते हैं, the people who heard the musician play the instrument praised. जो पीपल थे, जो लोग थे, हियर्ड, हियर्ड का मतलब होता है सुना। तो, तो जो भी उस म्यूजिशियन को प्ले करते हुए सुनते थे, उस इंस्ट्रूमेंट को प्ले करते हुए सुनते थे, वो प्रेज करते थे। प्रेज करना मतलब तारीफ करते थे। किसकी तारीफ करते थे? यस, अर्मिडलो की। तो यहाँ पर आप लिखेंगे ए अर्मिडलो। सो इनको एक बार दोबारा से देखते हैं। The armadillo wanted to, yes, sing. The frog said that armadillos can not sing. The armadillos lived, sorry, the armadillos loved music more than his own life. The people who heard the musician play the instrument praised, yes, the armadillo. इसके बाद नेक्स्ट देखिए बेटा, आपने देखा होगा कि किस प्रकार से हम जब कोई भी वर्ड होता है तो उसके सामने हम I am, इम और यू एन एन लगाकर उसका अपोजिट वर्ड बनाते हैं। That means उसका जो विपरीतार्थक शब्द है वो हम बनाते हैं। सो, यहाँ पर भी आपने क्या करना है, यहाँ पर जो वर्ड्स दिए गए हैं उनके सामने आपने I am लगाकर या यू एन लगाकर इनके अपोजिट्स बनाने हैं, एंटोनिम्स बनाने हैं। So sometimes we add I M और U N before some words to make their opposites. For example, तो यहाँ पर हम कुछ कई बार क्या करते हैं कि I am और यू एन का जो यूज़ है वो करके और हम वर्ड्स के अपोजिट्स बनाते हैं। तो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं। यहाँ पर पॉसिबल है, P O double S I B L E, possible. Possible का मतलब होता है जो मुमकिन हो, जिसे किया जा सके। सो पॉसिबल को जब हम इसका अपोजिट बनाएंगे तो हम I am use करते हैं और इसको इम्पॉसिबल बना देते हैं। सो इम्पॉसिबल, इम्पॉसिबल जिसे ना किया जा सके या जो नामुमकिन हो उसे हम इम्पॉसिबल कहते हैं। सेकंड देखते हैं P U R E pure. Pure का मतलब होता है शुद्ध। तो शुद्ध का अपोजिट जो है वो हम I am लगा के बनाएंगे इम्प्योर। इम्प्योर का मतलब होता है अशुद्ध। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं L O A D load. Load करना मतलब ट्रक में आप कुछ सामान रखते हैं तो उसको हम कहते हैं लोड करना। उसका अपोजिट होता है अनलोड। अनलोड करना मतलब खाली करना। नेक्स्ट है फेयर। सो फेयर जो बिल्कुल पक्षपाती ना हो, जो एकदम से सही हो, फेयर। और फेयर का अपोजिट होता है अनफेयर, जो पक्षपात करें, जो अनफेयर हो। नेक्स्ट देखते हैं find the words from the story that means the opposite of these words. In words का जो अपोजिट है वो आपको स्टोरी में से ढूंढना था। Remember the words begin with I M और यू एन. तो जो वर्ड्स हैं इनमें आपने I am और यू एन लगाना है और यहाँ पर इनके जो अपोजिट वर्ड्स हैं वो यहाँ पर लिखने हैं। सो सबसे पहले है पोलाइटली। सो पोलाइटली से क्या बनेगा? यस, इम्पोलाइटली। तो यहाँ पर आप इम्पोलाइटली लिखेंगे। सेकंड है पॉसिबल। सो पॉसिबल से क्या बनाएंगे?
Yes, impossible. I M add करेंगे तो फर्स्ट में सेकंड में दोनों में हम I am add कर रहे हैं और इन स्पेलिंग्स के सामने I am add करके हम इनके अपोजिट्स बना रहे हैं, जैसे पोलाइटली से इम्पोलाइटली और पॉसिबल से इम्पॉसिबल। थर्ड है काइंडली। काइंडली होता है, काइंडली होता है दयालु। सो काइंड से बना है काइंडली, तो दयालुता। सो यहाँ पर जो काइंडली है इसका जब हम अपोजिट बनाएंगे तो कैसे बनेगा? यस, यू एन एन का हम ऐड करेंगे, यू एन एन और आगे kindly, U N K I N D L Y, unkindly. Unkindly जो दयालुतापूर्ण व्यवहार न करें, काइंड व्यवहार न करें। तो बेटा इसके नेक्स्ट हमारा जो है part B, rewrite this sentences using the opposites of the word in colour. तो जिस प्रकार से हमने अब इनके अपोजिट्स बनाने सीखे हैं तो हम उसी टेक्निक का यूज़ करते हुए यहाँ पर यू एन और I am को ऐड करके और इनके अपोजिट्स बनाएंगे और यहाँ पर इन्हें चेंज करके लिखेंगे। सो यूज़ यू एन और I am to make the opposites. तो अपोजिट्स बनाने के लिए आई, I am और यू एन का यूज़ करेंगे। सो फर्स्ट है this water tank contains blank, sorry pure water. So this water tank contains pure water. तो प्योर मतलब शुद्ध, प्योर का अपोजिट क्या होगा? Yes, impure. I M add करेंगे, I M P U R E, impure water. So this water tank contains impure water. Second देखते हैं, Mani is helpful and polite. So यहाँ पर जो मानी है वो हेल्पफुल है, वो लोगों की हेल्प करती है, एंड पोलाइट और विनम्र है। सो यहाँ पर हम इनके अपोजिट्स बनाएंगे। सो हेल्पफुल से yes unhelpful, U N un लगाएंगे और यहाँ पर अनहेल्पफुल लगाएंगे। और पोलाइट से क्या बनेगा? यस, इम्पोलाइट। सो पोलाइट से यहाँ पर आप इम्पोलाइट बनाएंगे, I M P O L I T E, impolite. Third देखते हैं, I lock the cupboard and kept the keys on the table. कि मैंने कबर्ड को लॉक किया और जो कीज थी उन्हें टेबल पे रखा। सो यहाँ पर लॉक्ड है, सो लॉक्ड का अपोजिट क्या होगा? Yes, unlock. So U N L O C K E D, unlocked यहाँ पर आप लिखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं fourth, this is safe to swim alone in the lake. कि ये सेफ है, यहाँ पर जो लेक है उसके अंदर स्विम करना, अकेले स्विम करना सेफ है। तो यहाँ पर सेफ है, सेफ का मतलब होता है सुरक्षित, सुरक्षित का जो अपोजिट हम बनाएंगे सेफ से। सो देखते हैं सेफ से अपोजिट अनसेफ, तो U N S A F E unsafe आप बनाएंगे। फिफ्थ है, is that chair comfortable.
So comfortable यहाँ पर है, इज़ दैट चेयर कंफर्टेबल, कि क्या ये चेयर कंफर्टेबल है? तो कंफर्टेबल का अपोजिट क्या बनाएंगे हम? यस, अनकंफर्टेबल बनाएंगे। U N C O M O R, sorry F O R T A B L E. So यहाँ पर अनकंफर्टेबल बनाएंगे। सिक्स्थ है, the teacher was happy that the students were properly dressed for the concert. कि यहाँ पर कोई ये जो कॉन्सर्ट है इसके लिए जो बच्चे हैं वो प्रॉपरली ड्रेस्ड हैं, सो टीचर उसके लिए खुश है। द टीचर वाज हैप्पी, जो टीचर है वो खुश है दैट कि the students were properly dressed for the concert, कि जो कॉन्सर्ट है उसके लिए स्टूडेंट्स प्रॉपरली ड्रेस्ड हैं। तो यहाँ पर हमारे पास दो वर्ड्स आ रहे हैं, हैप्पी और प्रॉपरली। सो हैप्पी का अपोजिट क्या बनाएंगे? Yes, unhappy, U N H A double P Y, unhappy बनाएंगे। और प्रॉपरली जो है, प्रॉपरली का आप अपोजिट वर्ड बनाएंगे, yes, I am im add करेंगे, I M P R O P E R L Y, improperly. So बेटा आप इन्हें कंप्लीट करेंगे और लर्न करेंगे। Thank you, have a good day ahead.